Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा और बहुत ही इजी knitting पैटर्न। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, लेडीज़ श्रग में, gents half sweater full sweater में, बच्चों के sweater में। इसे आप shawl में, स्टॉल में भी डाल सकते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है, ये देखिए, और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो फ्रेंड, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें जो स्टिचेस चाहिए होंगे वो सिक्स के मल्टीपल से होंगे, प्लस फाइव फंदे एक्स्ट्रा रखने होंगे, थ्री फंदे साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए और टू फंदे स्टिच के होंगे।
So friends, if you want to learn this pattern in English language, then please subscribe my another English channel and link is in description box. Please go on and click on channel and subscribe this channel for more videos. So let's start how it's make.
ये देखिए यहाँ पर मैंने थर्टी फाइव फंदे लिए हैं, थर्टी फंदे सिक्स के मल्टीपल्स लिए हैं, प्लस फाइव फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं और नीचे से ये हमने cast ऑन किया है। अगर आप इसे सीखना चाहते हैं तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां जाकर आप सीख सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए ये इसकी फर्स्ट रो है और राइट साइड है। एज it स्लिप करेंगे या आप इसे ऐसे बुनकर भी ले सकते हैं। हम इसे बुनकर लेंगे। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे और तीन फंदे सीधे बनाएंगे। वन टू थ्री, ऐसे धागा घुमाकर जाली डालेंगे और तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। आगे की साइड से ऐसे दो फंदे लेंगे राइट नीडल पर, ये देखिए इसे टर्न करेंगे, लेफ्ट नीडल पर लेकर जाएंगे और बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फिर धागा घुमाकर जाली डालेंगे। यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने तीन फंदे सीधे बनाए, जाली डाली, तीन फंदों का एक फंदा बनाया, जाली डाली। ये हमारा सिक्स फंदों का पैटर्न है। काउंट करेंगे, ये देखिए one two three four five six. फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू थ्री, जाली डालेंगे, फिर से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो फंदे ऐसे आगे की साइड से उतारेंगे, टर्न करेंगे और बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे।
फिर से जाई डालेंगे, फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे बना लेंगे। वन टू थ्री, जाई डालेंगे, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, आगे की साइड से दो फंदे लेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, जाई डालेंगे, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो फंदे लेंगे, टर्न करेंगे, बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे बना लेंगे, वन टू थ्री, जाई डालेंगे। अब तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो फंदे लेंगे, टर्न करेंगे और बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फिर से जाई डालेंगे, लास्ट के फोर फंदे सीधे बना लेंगे, वन टू थ्री, एस स्टिच भी सीधा ही बनाएंगे। फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है, सेकंड रो है रॉन्ग साइड। अब देखिए इस सारी रो को सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। ये देखिए सभी फंदे सीधे सीधे ही बना लेंगे, जाली वाले फंदे भी सीधे ही बनाएंगे। तो इस सारी रो को हम एंड तक सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। सेकंड रो कंप्लीट हो गई है, थर्ड रो है राइट साइड, एस टी स्लिप करेंगे और इस सारी रो को सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे।
यह स्टिच भी सीधा ही बना लेंगे। थर्ड रो कंप्लीट हो गई है, फोर्थ रो रॉन्ग साइड। इस सारी रो को हम उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। ये देखिए फ्रेंड, बहुत ही इजी सा पैटर्न है और सिर्फ एक ही रो का पैटर्न है, बाकी की इसकी सभी रो सीधे और उल्टे फंदों के साथ ही बनेगी। तो इसे हर कोई बना सकता है और देखने में भी बहुत ही सुंदर लगता है। तो देखिए इस सारी रो को हम ऐसे उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। ये देखिए फोर्थ रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। एक बार देख लीजिए कैसे करेंगे। First row right side S T slip करेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तीन फंदे सीधे, टू थ्री जाई डालेंगे, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, बैक लूप से सीधा बुनते हुए फिर से जाई डालेंगे। यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने तीन फंदे सीधे बनाए, जाई डाली, तीन फंदों का एक फंदा बनाया, जाई डाली। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री जाई डालेंगे, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, बैक लूप से सीधा बुनते हुए जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री जाई डालेंगे, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री जाई डालेंगे, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, बैक लूप से सीधा बुनते हुए जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री जाई डालेंगे, फिर से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, लास्ट के फोर फंदे सीधे, वन टू थ्री ऐसे सीधा बना लेंगे। ये देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार हम इसकी वन टू फोर और रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friend for watch my video.